हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो शिक्षाब्यान तो क्लास 10 कमपार्टमिट एग्जामिनेशन की एग्जामिनेशन टिप्स में आपको बता रहा था तो इसके पार्ट टू वीडियो है आज जो है हम मैंसुरेशन और एलजेब्रा के जो चैप्टर से उनके बारे में डिसक्स करें कि सो एलजेब्रा के अंदर फर्स जो चैप्टर है अगर मैं उसकी बात करूँ तो इस पॉलिनॉमियर्स एलजेब्रा टोटल जो है 20 मार्क्स का यहां पर हम 10 मार्क्स को इजीली जो है टार्गेट कर सकते हैं और अगर बहुत अच्छी प्रिप्रेशन हुई तो आप 15 to 20 मा बिल्कुल इजीली यहां पर गैट कर सकते हैं और आपको एग्जाम जो है पास करने के लिए एलजेब्रा जो है बहुत इंप्रेट है तो कि पॉलिनॉमियर्स के अंदर मैं आपको कहूंगा कि फर्स्ट और आप सम अफ दा जीरोस एंड प्रॉड़क्ट अफ दा जीरोस प कोशन मैंने NCIT से ही लिया है और आपको बताना है quadratic polynomial तो इस तरह के कोशन आपको प्रिपेर करने हैं help के लिए आप शिक्षाभ्याम की website पर जाएगे और वहां chapter polynomial में यह सारे कोशन आपको solve मिल जाएंगे video format next जो है वो आप कोशन based on the division process division process पर जब एक polynomial को दूसरे polynomial से divide किया जाता है तो उस पर कोशन आपको जो है NCIT की जो last exercise है polynomial chapter में वहां पर आपको मिलेंगे for example अगर मैं आपको बता हूँ यह given polynomial है जिसके two zeros है two plus root three और two minus root three यह given है आपको दो और zeros निकाल नहीं क्यों क्योंकि यहां पर degree four है x to the power four highest है यहां पर तो power four degree हुई तो four इसके zeros होंगे two given है two और निकाल नहीं यही same question जो है इस बार की जो 2018 की examination हुआ था मैस का वहां पर यह ask किया गया था तो इसकी आप preparation कर लीजे तो मैं कह सकता हूँ यहां पर आप four to five marks वो यहां आपके prepare हो जाएंगे अगर next chapter की मैं बात करूँ तो linear equation in two variable इसमें सबसे पहले आप prepare कीजिए graphical solution जो find out करना है यानि equations review है और graph आपको बना के यहां पर solution find out करना है यह आप करेंगे क्योंकि यह easy होता है equation और most of the time यह ask किया ही जाता है तो आप इसे certain होंके बिलकुल आप prepare कीजिए यह ask किया जाएग इसके बाद word problem तो word problem में आपको selective होना पड़ेगा क्योंकि word problem based on ages भी होता है based on fraction भी होती है based on number based on speed time distance और board and stream वाली जो word problem है इन में से जो word problem आपको easy लगती है उनको ही आप prepare कीजिएगा जो difficult लगती है अब भी starting के लिए उसे छोड़ दीजे जब यह सारी preparation आप करने तब उन problems पे जाईएगा साथी equation solve करने की जो method है तो मैं कहूंगा elimination method जो है उसको अच्छे से prepare कर लिजे because आपने हाप equation बना लिया equation given है उसका solution find out करना है तो आपको elimination method से आप easily find out कर सकते हैं और वो easy माना जाता है तीनों में लेंदी होता है और question to question जो है vary करता है अगर बड़ा number का question आगा है तो cross multiplication से solve करना difficult होगा next अगर यहां बात करें question based on the number of solution number of solution पर बेज़िया नहीं अगर मैं दिख्का हूँ क्या आपको दो equation दीवी है और इनके solution क्या new solution है infinitely many solution है या unique solution है तब आपको जो है a, b या unknown k की value find out करना होती है question मैं आपको दिखा देता हूँ जैसी ये question है for what value of a and b does the following pair of linear equation have infinite number of solution इस तरह का question c, b, c का favorite question है वो pass करते हैं तो इस तरह की question आप prepare कर लीजे यहाँ पर आप infinite number of solution की condition लगाएंगे a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2 और वहाँ पर a1, b1, c1, a2, b2, c2 की value रखेंगे और आ जाएगी तो इस तरह की question आप prepare कर लीजे, next अगर मैं chapter के बात करूँ तो quadratic equations है, तो quadratic equations में again आपको roots find out तो करने होते है, splitting the middle term method से, लेकिन यहाँ पर जो equation दी जाती है, mainly three marks का जो question आता है, वहाँ पर direct easy equation नहीं दी जाएंगे, जैसे यहाँ पर है आपका x minus 1 upon x, पहले आप solve करेंगे, व आपको यहाँ पर roots निकालने, या second part में देखे, 1 upon x plus 4 minus 1 upon x minus 7 is equal to 11 upon 30, इस तरह की equation CPSC ask करते हैं, जहाँ आपको roots निकालने होते, तो यह इस तरह की equation आप prepare केजिए, NCIT के अंदर यह दो equation है, बाकि आप शिक्षा अभ्यान की website पर जाके, quadratic equation का assignment section है, वहाँ पर मैंने इस तर की है, quadratic equation के अंदर again मैं कहूंगा कि splitting the middle term, जो method है, इसको अच्छे से आप solve कर दीजे, अच्छे से practice कर दीजे, क्योंकि quadratic equation के most of the equation इसी method से solve होंगे, otherwise अगर नहीं आपार है factor निकालना, तो आपके पास जो formula है, quadratic formula minus b plus minus under root b square minus 4ac upon 2a, उसका use करके भी आप निकाल सकते हैं, next, word problem यहाँ पर भी आसकी जाती हैं, इस particular chapter से, लेकिन again मैं कहूंगा selective हो जाईए, आप अपनी word problem के लिए, जो difficult वाली है, NCIT के अंदर वो अभी के लिए छोड़ दीजे, easy वाली solve कीजे, next, जो algebra के अंदर chapter है, arithmetic progression, again arithmetic progression के लिए मैं यह कहूंगा, पहले आप formulas कर लीजे, यानि nth term का formula, some of the nth term का formula, यह formula आप cram कर लीजे, उसके बाद आप directly, जो है, questions NCIT में जो यह दिये वे हैं, वो solve कीजे, और sample paper के question solve कर दीजे, that is enough for the arithmetic progression, तो यहाँ पर मैं 20 के अंदर से 10 का target में आप दी रहा हूँ, आप 10 से ज़ादा ही marks यहाँ पर लेंगे, और आपको सिर्फ pass 3 नहीं, बलके बहुत अच्छे number से आप जो mathematics का paper pass करेंगे, next, यह मैं आपको बता दिया, for what value of k, यह इस तरह की question भी prepare कर लीजे, जब आपको nature of the roots जो है, दियावा होता है, कि nature of the roots equal है, unequal है, real है, तब आपको b square minus 4 is any discriminant greater than 0, equal to 0, less than 0, वो condition लगा के unknown यहाँ पर find out करना, quadratic equation के लिए, तो यह भी आप कर लीजे, one और two marks के लिए यह पूछा जाता है, next, अगर हम mensuration की बात करें, तो mensuration के अंदर area related to circles, और surface areas and volumes सी आपको पूछा जाएगा, तो कि first of all तो यहाँ पर सारे के सारे NCIT की questions है, that are enough, वही आप solve कीजे, और formula आपको जोए cram करने पड़ेंगे, सारे formula's cram कर लीजे, formula cram करने के लिए यह है कि आप cube का अगर आपको formula learn करना, उसका volume क्या है, surface area क्या है, टोटल surface area क्या है, तो उसके लिए cube पर based question solve कीजे, two, three, four question जब आप solve करेंगे, formula's याद हो चाहेगा, इसके बाद frustum of a cone, मैं आपको जिद्यान दिला दूँ, frustum of a cone, last exercise है, surface area and volume की, उससे CBSC most of the time question पूशता ही पूशता है, तो वो frustum of the cone के question आप कर लीजे, यह से आपकी mensuration की problem solve जाएगी, और 10 में से मैं 6 का target दे रहा हूँ, आप और ज़्यादा marks लेके आएगे, तो इस तरह से आप class strength mathematics की preparation करेंगे, अगर आपको कोई भी doubt आता है, कोई भी problem आती है, तो comment section में जाके आप comment कीजिए, हमें email भी कर सकते हैं, हम आपकी problem को बिल्कुल जल्दी से जल्दी solve करेंगे, और आपकी doubt को clear करेंगे, so hope करता हूँ कि आपने इस वीडियो को like करें, share करें, और हमारे youtube channel को subscribe भी करें, क्योंकि youtube channel पर हम new new video से आपको information देते रहेंगे, new exams की exam के preparation से related, तो subscribe करें, और share भी करें हमारे youtube channel, और हमारी website www.shikshabiyan.com पर जाके आप login कर सकते हैं, आपकी complete mathematics का solution वहाँ पर आपको मिल जाएगा, NCIT के भी और सारे topics के भी, जिस topics में भी आपको problem है, अब हमारी app को भी download कर सकते हैं, google play store से शikshabiyan जब आप type करेंगे, तो आपके पास app का link आ जाएगा, so thank you for watching the video, good luck for your exam.